प्रश्न नंबर चार देखिए, दो के जी सेब और एक के जी अंगूर की कीमत किसी दिन एक सौ साठ रुपया पाया गया। एक महीना बाद चार के जी सेब और दो के जी अंगूर का मूल्य तीन सौ रुपया है। कथनों के समीकरण बनाए, आलेखीय प्रदर्शन भी करें। इसके पहले ये तीन प्रश्नों का वीडियो हम बना चुके हैं, अगर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को देख ले। और आइए इस प्रश्न को हम सॉल्व करते हैं। प्रश्न को हम यहाँ पे लिख लिए हैं, अब इसको हम सॉल्व करते हैं। यहाँ लिखिएगा कि मान लिया कि एक के जी सेब की कीमत एक सौ रुपया तथा एक के जी अंगूर की कीमत वाई रुपया। इस प्रश्न में सेब और अंगूर की बात कर रहा है, तो हम यहाँ पे एक के जी सेब की कीमत मान लिए और एक के जी अंगूर की कीमत मान लिए। प्रश्न से ये जो प्रश्न है इसके अनुसार, अब इस तरह के प्रश्न में हमेशा दो कथन रहता है, उससे दो इक्वेशन बनता है और उसी इक्वेशन के मदद से एक्स वाई के मान निकालते हैं। ठीक है, तो इस प्रश्न में भी दो कथन है। पहली कथन जो है आपका दो के जी सेब और एक के जी अंगूर की कीमत किसी दिन एक सौ साठ रुपया पाया गया। जो ये देख रहे हैं आपका पहली कथन है। इससे क्या हुआ कि आपका एक इक्वेशन निकलेगा कथन से, तो उसको निकाल लेना है। और फिर दूसरी जो कथन है यहाँ से देखिए, एक महीना बाद चार के जी सेब और दो के जी अंगूर का मूल्य तीन सौ रुपया है। एक ये कथन है, इसका भी समीकरण बनाइए। तो प्रश्न आपको कह रहा है कि कथनों के समीकरण बनाए, इसको सॉल्व नहीं करना है, सिर्फ इक्वेशन बना देना है, वही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो प्रश्न से पहली कथन, इसमें देखिए पहली जो कथन है इसे देखिए, दो के जी सेब और एक के जी अंगूर की कीमत कितना है, एक सौ साठ रुपया है। तो एक के जी सेब की कीमत हम माने हैं एक सौ रुपया, तो दो के जी सेब की कीमत कितना हो जाएगा, टू एक्स।
प्लस एक के जी अंगूर, तो एक के जी अंगूर की कीमत वाई रुपया माने हैं। अभी दोनों की कीमत को जोड़ेंगे तो कितना है, एक सौ साठ रुपया। ये आपका समीकरण एक हो गया। अभी कैसे हुआ से इसको हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझाते हैं। अगर इस तरह से प्रश्न आए केजी वाला कि दो केजी सेब अंगूर, इसके जगह पर और कुछ हो सकता है, जैसे प्याज हो सकता है, आलू हो सकता है, कि आप बाज़ार गए दो केजी प्याज खरीदे, पाँच केजी आलू खरीदे तो उसका मूल्य जो है चार सौ रुपया है या तीन सौ रुपया है। तो अगर इस तरह से प्रश्न आए केजी वाला तो उसमें आपको क्या करना है कि सबसे पहले मान लेना है कि मान लिया कि एक केजी का दाम मानना है आपको, एक केजी का जो दाम है उसको आपको मान लेना है। अब यहाँ पे सेब और अंगूर की बात कर रहा था तो हम मान लिया यहाँ पे कि एक केजी सेब की कीमत एक सौ रुपया और एक केजी अंगूर की कीमत वाई रुपया। अब यहाँ पे आप ए या बी भी मान सकते हैं, कुछ भी आप मान सकते हैं। तो एक केजी को जो है आपको सबसे पहले मान लेना है। अब देखिए, अगर आपको पता चल गया कि एक केजी सेब की कीमत एक सौ रुपया है, तो अगर आपको पाँच केजी सेब खरीदना है तो कितना रुपया हो जाएगा? तो एक केजी का दाम एक सौ रुपया है तो पाँच केजी का दाम तो x x x x x, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि पाँच एक्स रुपया दाम हो जाएगा। या तो फिर आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हैं कि एक के जी के दाम एक सौ रुपया है तो पाँच के जी सेब के दाम कितना हो जाएगा, पाँच से आप गुना भी कर दीजिए। ठीक है, कहने का मतलब है कि आप बाज़ार गए और फल के दुकान पर गए और पूछे कि सेब जो है कैसे के जी है, दुकानदार बोला कि सेब जो है सौ रुपये के जी है और आपको दो के जी सेब लेना है तो आप उसको कितना रुपये देंगे? तो देखिए, एक के जी का दाम सौ रुपया हो गया और, और फिर एक के जी है उसका भी दाम सौ रुपया हो गया। आप दो के जी सेब ले रहे हैं तो सौ रुपया सौ रुपया कितना हो गया, दो सौ रुपया। आप ऐसे भी इसको लिख सकते हैं कि दुकानदार अगर आपको बोला कि एक के जी सेब का दाम सौ रुपया है और आपको दो के जी लेना है तो इसमें दो सौ गुना कर दीजिए। पाँच के जी लेना है तो क्या करेंगे, सौ रुपया एक के जी के दाम है उसमें पाँच सौ गुना कर देंगे। तो यहाँ देखिए, एक के जी सेब की कीमत एक सौ रुपया हम माने हैं और प्रश्न में कह रहा है दो के जी सेब, तो हम क्या किए कि दो सौ गुना कर दिए, इतना रुपया होगा। और एक के जी अंगूर की कीमत, तो एक के जी अंगूर की कीमत हम माने हैं वाई रुपया, तो यहाँ लिख दिए वाई रुपया। अभी दोनों को हम जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ साठ रुपया हो जाएगा। कहने का मतलब है कि सौ रुपये के जी जो है सेब है और अस्सी रुपये के जी जो है अंगूर है। ठीक है, और अगर आपको दो के जी सेब और एक के जी अंगूर खरीदना है तो उस दुकानदार को कितना रुपया देंगे? तो दो के जी आप सेब खरीदे तो आप क्या करिएगा, सौ रुपये के जी है तो दो उसको दो से गुना कर दीजिएगा तो दो सौ हो जाएगा, प्लस एक के जी अंगूर खरीदे और एक के जी के दाम अस्सी रुपया है तो अस्सी रुपया, और दोनों को आप जोड़िएगा तो दो सौ क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। तो इतना रुपया आप दुकानदार को देंगे। तो वही यहाँ पे हम लिखे हैं कि दो के जी हम सेब खरीद रहे हैं और सेब के दाम नहीं पता है, तो हम मान लिए हैं कि एक के जी सेब के दाम एक सौ रुपया है, तो दो के जी सेब खरीदें तो उसको क्या करेंगे, दो सौ गुना कर देंगे, इतना रुपया हो जाएगा। और एक के जी अंगूर, तो एक के जी अंगूर के दाम हम वाई रुपया माने हैं, तो यहाँ लिखे वाई, और दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ साठ रुपया हो जाएगा। तो यही पहला कथन में आपको प्रश्न कह रहा है और ये पहली कथन को हम एक समीकरण के रूप में लिख दिए, तब ये हो गया। अब यहाँ पर देखिए दूसरी कथन, दूसरी कथन से, यहाँ भी से लिख दीजिएगा। अब दूसरी कथन क्या है, यहाँ तक तो कर लिए, अब यहाँ पढ़िए। एक महीना के बाद, यानी कि आप फिर जो है मार्केट जाते हैं, एक महीना के बाद जाते हैं और आपको चार के जी सेब और दो के जी अंगूर खरीदना है, तो उसका मूल्य जो मार्केट में है कह रहा है कि तीन सौ रुपया है, ठीक है। तो देखिए एक के जी सेब के दाम जो है हम माने हैं एक सौ रुपया, ठीक है, और हमें खरीदना कितना है अब चार के जी, तो इसको क्या करेंगे, चार से गुना कर देंगे, प्लस दो के जी अंगूर, तो एक के जी अंगूर के दाम हम वाई रुपया माने हैं, तो दो के जी के कितना दाम हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा। अभी दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ रुपया। ये आपका इक्वेशन दो हो गया। देखिए इसको हम सॉल्व भी कर लेते हैं, दोनों में कितना कॉमन है, दो कॉमन है, ठीक है, तो इसमें दो हम कॉमन कर लेते हैं, तो ये बच ये कितना हो जाएगा आपको टू एक्स, ये प्लस है, टू कॉमन हो गया तो बच गया वाई बराबर तीन सौ, यानी टू एक्स प्लस वाई बराबर, ये दो गुना में है तो इसको इधर ले आइए, तो तीन सौ बटा दो कट गया तो डेढ़ सौ, यानी टू एक्स प्लस वाई बराबर डेढ़ सौ। ये इक्वेशन आपका दो हो गया, यहाँ पे मत लिखेगा, इसको सॉल्व किए तो ये आया, ठीक है। तो पहली कथन का इक्वेशन ये हो गया और दूसरी जो कथन है उसका इक्वेशन ये हो गया, और यही आपको प्रश्न में कह रहा है कि जो कथन है उसका समीकरण बनाइए, सॉल्व नहीं करना है, ठीक है। तो ये आपका इक्वेशन हो गया। अब देखिए यहाँ कह रहा है कि आलेखीय प्रदर्शन भी करें, तो आपको पिछली एक्सरसाइज में हम ग्राफ बनाने के लिए बताए हैं, तो ये जो दो इक्वेशन देख रहे हैं इसके मदद से जो है आप ग्राफ बना लीजिए। पाँच नंबर प्रश्न के पहला प्रश्न देखिए, कहता है दो संख्याओं का योगफल पचास है और यदि उनमें से एक संख्या दूसरी संख्या की सात बटा तीन गुनी हो तो संख्याएं निकालें।
प्रश्न को यहाँ पे लिख लिए हैं। देखिए यहाँ पे दो संख्या का योगफल पचास है, इसमें दो संख्या आपको निकालना है जिसका योगफल कितना है, पचास है। वो संख्या आपको अभी पता नहीं है कि वो जो दो संख्या है वो कौन कौन है। दो संख्या आपको लेना है जिसका योगफल पचास हो, यानी कि वो संख्या आपको दस और चालीस भी हो सकता है। दो संख्या है, दोनों को जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। संख्या आपको अड़तीस और बारह भी हो सकता है, एक ही संख्या हो गया, एक ही संख्या हो गया, दोनों को जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। एक संख्या तीस हो सकती है, दूसरी संख्या बीस हो सकती है। देखिए ये दोनों को भी जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। तो हमें इस प्रश्न में पता नहीं है कि जो वो दो संख्या के बारे में बात कर रहा है वो कौन है, ये है कि ये है कि ये है, ये दोनों है कि ये दोनों है कि ये दोनों है। तो हम क्या करते हैं कि मान लेते हैं, चाहे वो कोई भी संख्या हो, दस हो, अड़तीस हो, तीस हो, पहली संख्या, और दूसरी संख्या चालीस, बारह, बीस कुछ भी हो, तो हम पहली संख्या को भी मान लेते हैं और दूसरी संख्या को मान लेते हैं। तो यहाँ देखिए हल, माना कि पहली संख्या बराबर x, यानी कि x कोई संख्या है जो पहली संख्या है, ठीक है, और दूसरी संख्या बराबर दूसरी संख्या बराबर y, ठीक है। दो संख्या की बात कर रहा है, दोनों संख्या को हम मान लिए, जब पता ही नहीं है तो हम मान लिए। अब यहाँ देखिए प्रश्न से, प्रश्न से पहली कथन से, पहली कथन आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक है, कहता है दो संख्याओं का योगफल कितना है, पचास है। तो पहली संख्या कितना आपका है, एक्स है, और दूसरी संख्या कितना है, वाई है, और दोनों संख्या के जोड़ देंगे यानी योगफल तो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। ये आपका इक्वेशन फर्स्ट हो गया, ठीक है। कहने का मतलब है कि वो दो संख्या मान लीजिए कि दस और चालीस है, तो दस और चालीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। तो हमें अभी पता नहीं है कि संख्या दस है कि चालीस है, ठीक है। तो दोनों संख्या को हम यहाँ माने हैं और दोनों संख्या को हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। ये पहली कथन के अनुसार इक्वेशन निकल गया। अब लिखिए दूसरी कथन से क्या कहता है, देखिए यहाँ पे, और यदि उनमें से एक संख्या दूसरी संख्या की सात बटा तीन गुनी हो तो संख्या निकाले।
पहली संख्या, तो पहली संख्या माने है एक्स, दूसरी संख्या तो दूसरी संख्या को इधर लिखेगा वाई। तो देखिए पहली जो संख्या है दूसरी संख्या की कितना गुनी है, ये सात बटा तीन गुनी है, सात बटा तीन गुनी है। हमें क्या करना है कि दोनों को इक्वेशन बनाना है, ठीक है, इसको समीकरण बनाना है। तो समीकरण का साइन क्या होता है, बराबर का होता है, और समीकरण का मतलब होता है समानता। समानता का मतलब कि दोनों साइड बराबर होना चाहिए। तराजू जो होता है, एक पलड़ा इधर होता है, एक पलड़ा इधर होता है, और बीच में कांटा होता है। तो अगर इधर एक के जी है और इधर मान लीजिए दो के जी है, तो क्या होगा, कांटा जो है इधर झुक जाएगा। तो हमें बराबर करने के लिए क्या करना होगा कि ये दो के जी है, यहाँ पे एक के जी है, तो इधर भी हमको दो से गुना करना होगा। तो एक के जी में दो से गुना करिएगा तो ये भी दो के जी हो जाएगा, तब दोनों क्या होगा, बराबर होगा। तो हमें समीकरण के बनाना है इसको, ठीक है, इक्वेशन बनाना है। और इक्वेशन का मतलब क्या होता है, समानता, यानी दोनों तरफ बराबर होनी चाहिए। तो बराबर करने के लिए हम क्या करेंगे कि ये संख्या सात बटा तीन गुनी है, तो इसको भी हम क्या करेंगे कि सात बटा तीन से गुना कर देंगे, तब जो है इक्वेशन मेरा बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि सात बटा तीन से गुना कर देते हैं। देखिए प्रश्न जो कह रहा है कि उनमें से एक संख्या दूसरी संख्या की सात बटा तीन गुनी है, माने ये जो पहली संख्या है दूसरी संख्या की कितना गुना है, सात बटा तीन गुना है। तो हम क्या किए कि इसको इक्वेशन बनाना था, समीकरण बनाना था, तो बराबर करने के लिए इसको भी हम सात बटा तीन गुना करेंगे, तब दोनों साइड क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। ये आपका इक्वेशन दो हो गया और इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। बहुत से लड़का को इसको समझ नहीं पाते हैं कि क्या है, वो डायरेक्ट समझते हैं कि ये जो संख्या है और इसकी संख्या की सात बटा तीन गुनी है। प्रश्न कह रहा है कि एक संख्या दूसरी संख्या की सात बटा तीन गुनी हो, तो एक संख्या यानी कि जो पहली संख्या इसको इधर लिख देता है और दूसरी संख्या को लिख करके यहाँ पे और उसको सात बटा तीन से गुना कर देता है। वो कंसेप्ट को समझता ही नहीं है कि ये सात बटा तीन गुनी है और समीकरण बनाने के लिए हमें इसमें गुना करना पड़ता है। तो आप डायरेक्ट भी समझ सकते हैं, दूसरी संख्या की सात बटा तीन गुनी है तो दूसरी संख्या y माने है, इसको सात बटा तीन से गुना कर दीजिए, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे बनाइए। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, इसके नीचे एक है तो तीन में इससे गुना होगा और एक में इससे गुना कर देंगे, ठीक है। तो x में तीन से गुना करेंगे तो हो जाएगा थ्री एक्स बराबर सात में y से गुना करेंगे सात वाई, और सात वाई में एक से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, सात वाई हो जाएगा। अब सात वाई को लेकर आ रहे हैं इधर, तो थ्री एक्स माइनस सात वाई बराबर इधर क्या बच गया, कुछ नहीं है तो जीरो। ये इक्वेशन आपका दो हो गया। अब कह रहा है कि संख्या निकालिए, इसमें इक्वेशन बना के छोड़ना नहीं है, संख्या निकालिए यानी कि दोनों संख्या को भी बताना कि संख्या क्या है। तो हम क्या करेंगे, समीकरण एक और समीकरण दो को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ लिखिएगा कि समीकरण एक तथा समीकरण दो से समीकरण एक को यहाँ पे लिखिए, एक्स प्लस वाई बराबर पचास, और समीकरण दो है आपका थ्री एक्स माइनस सात वाई बराबर जीरो। अब देखिए इसमें एक्स और वाई का मान निकालना है, तो हम क्या करेंगे, लुप्तीकरण विधि का इस्तेमाल करेंगे। और उसमें क्या करते हैं, किसी एक चर को यहाँ से विलुप्त कर देते हैं, यानी काट के हटा देते हैं, तो दूसरा जो है निकल जाता है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए कि ये y है, ये कितना है, सात वाई है। तो पहले तो हमको बराबर करना होगा, चाहे y को बराबर करिए चाहे x को करिए, जो आपको आसान लगे। तो यहाँ सात वाई है, यहाँ सिर्फ y है, तो इसको हम क्या करेंगे, सात से गुना कर देंगे तो ये भी सात वाई हो जाएगा। तो ये इक्वेशन फर्स्ट है, इसमें हम सात से गुना करते हैं, तो गुना करिए सात, देखिए x में सात से गुना होगा तो ये हो जाएगा आपका सात एक्स प्लस वाई में सात से गुना करेंगे सात वाई बराबर पचास में सात से गुना करेंगे तो साढ़े तीन सौ। अब इसमें तो हम गुना नहीं किए हैं तो इसको जैसे है वैसे लिख दीजिए यहाँ पे थ्री एक्स माइनस सात वाई बराबर जीरो। जोड़ने पर देखिए प्लस में सात वाई और माइनस में सात वाई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो हम यहाँ पे सिर्फ लिख देंगे कि जोड़ने पर, ये दोनों इक्वेशन को जोड़ रहे हैं। तो सात एक्स और तीन एक्स कितना हो जाएगा, दस एक्स, ये प्लस में ये माइनस में क्या हो गया, कैंसिल हो गया, बराबर साढ़े तीन सौ। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तीन सौ पचास बटा दस, भागा दीजिएगा तो देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया तो कितना बचा, पैंतीस बचा, यानी x का जो मान आया वो पैंतीस आया। अब यहाँ पर देखिए x का मान समीकरण एक में रखने पर, यानी जो समीकरण एक है उसमें जो x का मान है हम रखेंगे। तो समीकरण एक को पहले लिख लीजिए, समीकरण एक है आपका x plus Y बराबर पचास। अब x का मान कितना आया है, पैंतीस आया है, तो यहाँ पे लिखेंगे पैंतीस प्लस वाई बराबर पचास। तो y बराबर क्या होगा, ये पचास है और पैंतीस जो है इधर आकर के माइनस हो गया, यानी कि y बराबर पंद्रह। तो x का भी मान निकल गया, y का मान निकल गया। तो x को हम क्या माने हैं, x को हम माने हैं पहली संख्या। यहाँ पे लिखिएगा इसलिए पहली संख्या बराबर पैंतीस, पहली संख्या बराबर x माने हैं और x का मान पैंतीस आया, तो यानी कि पहली संख्या कितना है, पैंतीस है, और दूसरी संख्या बराबर y माने है, y का मान पंद्रह आया है तो पंद्रह। तो प्रश्न कर रहा था कि संख्याएं निकालिए, यानी कि पहली संख्या पैंतीस और दूसरी संख्या पंद्रह, यही आपका आंसर हो गया। अगर एग्जाम में इस तरह से प्रश्न आ जाए और बना दिए, सॉल्व भी कर दिए और आपको पता करना है, यानी कि चेक करना है कि जो हम आंसर लाए हैं सही है कि गलत है, तो कैसे करिएगा। तो देखिए यहाँ पे प्रश्न कह रहा है कि दो संख्याओं का योगफल पचास है, तो अब दो संख्या निकाल के लाए, एक पैंतीस लाए हैं, एक कितना लाए हैं, पंद्रह लाए हैं, तो दोनों को जोड़ के देख लीजिए तो पैंतीस और पंद्रह कितना होता है, पचास होता है। इसका मतलब है कि आप जो बनाए हैं, जो आंसर लाए हैं, बिल्कुल सही है। वहीं आप चेक कर लीजिएगा। अगर यहाँ पे आपका एक पैंतीस आ रहा है, दूसरा का अगर सोलह आ रहा है, मान लीजिए कि एक पैंतीस है और एक सोलह है, तो वहीं आप चेक कर लीजिएगा। कह रहा है प्रश्न में कि दोनों संख्याओं का योगफल पचास है, तो दोनों को जोड़ के देखिएगा तो पैंतीस और सोलह जोड़िए जोड़िएगा तो कितना होगा, इक्यावन हो जाएगा, यानी कि गड़बड़ है, यानी जो हम ला रहे हैं आंसर वो गलत है, जो हम बनाए हैं से गलत हो जाएगा। ठीक है, तो आप चेक कर सकते हैं, वहाँ भी चेक कर सकते हैं। दोनों को जोड़ेंगे हम तो देख रहे हैं कि पैंतीस और सोलह इक्यावन, तो गलत है, कोई एक संख्या इसमें गलत है। ठीक है, और ये जो आप लाए हैं दोनों को जोड़ रहे हैं तो पचास हो रहा है, इसका मतलब है कि जो दो संख्या हम निकाल के ला रहे हैं ये बिल्कुल सही है। तो आप वहाँ भी चेक कर सकते हैं। लिख लीजिए इसको। पाँच नंबर प्रश्न के जो दूसरा प्रश्न है, देखिए कहता है दो संख्याओं का अंतर चार है और योगफल छः है, तो संख्याएं निकाले। यानी आपको दो संख्या निकालना है जिसको जोड़ने पर छः हो और घटाने पे चार हो, ऐसी संख्या आपको निकालना है। ठीक है, तो आप कल्पना करिए, सोच के देखिए कि ऐसी दो संख्या कौन हो सकती है जिसको जोड़े तो छः हो जाए और घटाने पे चार हो। ठीक है, तो दो संख्या की बात कर रहा है, देखिए यहाँ पे दो संख्या की बात कर रहा है, यानी कि एक पहली संख्या होगी एक दूसरी संख्या होगी और दोनों को निकालना है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले पहली संख्या को मान लेंगे और दूसरी संख्या को मान लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप मान लीजिएगा कि मान लिया कि पहली संख्या बराबर x और दूसरी संख्या बराबर y। दो संख्या की बात कर रहा है, दोनों को हम मान लेते हैं कि पहली संख्या वो x है और दूसरी संख्या y है। अब यहाँ लिखिएगा प्रश्न से, ये जो प्रश्न है इसके अनुसार पहली कथन, पहली कथन से, पहली कथन क्या कहता है कि दो संख्याओं का अंतर चार है। तो दो संख्या यानी कि जो पहली संख्या है ये दूसरी संख्या है, दोनों का अंतर कितना है, अंतर का मतलब क्या होता है घटाओ, यानी घटा देंगे तो चार होगा। देखिए तो पहली संख्या आपका एक्स है और दूसरी संख्या वाई है, तो पहली संख्या और दूसरी संख्या ये दोनों का जो अंतर होगा यानी कि दोनों का जो घटाव होगा वो किसके बराबर होगा, एक के बराबर होगा। तो ये पहली कथन से आपका इक्वेशन आ गया, इसको मान लीजिए इक्वेशन वन। अब यहाँ लिखिए दूसरी कथन से, दूसरी कथन फिर देखिए क्या कहता है, और उनका योगफल जो है छः है। योगफल यानी किसका योगफल, ये जो दो संख्या है उसका योगफल छः है। तो देखिए पहली संख्या एक्स है और दूसरी संख्या वाई है, यही हम माने हैं कि दोनों का योगफल, योगफल का मतलब होता है जोड़, कितना है छः है। ये आपका इक्वेशन दो हो गया। तो संख्या बताइए, तो क्या करेंगे, इस समीकरण को हम सॉल्व कर देंगे तो एक्स और वाई का मान निकल जाएगा, और एक्स हम पहली संख्या माने हैं और वाई दूसरी संख्या, तो पता चल जाएगा कि पहली संख्या क्या है और दूसरी संख्या क्या है। तो यहाँ लिखिएगा समीकरण एक तथा समीकरण दो से, समीकरण एक है आपका एक्स माइनस वाई बराबर वन और दूसरी समीकरण है एक्स प्लस वाई बराबर छः। इसको आप हल कर दीजिए लुप्तीकरण विधि से, विलोपन विधि से, किसी एक को काट दीजिए दूसरा निकल जाएगा, तो इससे एक्स वाई का मान निकाल लीजिए। अब देखिए हम क्या कर रहे हैं कि किसी एक को यहाँ से हटा रहे हैं, तो वाई वाई दोनों क्या है बराबर है, प्लस माइनस में है, यहाँ पर सिर्फ लिख देंगे जोड़ने पर, ये दोनों इक्वेशन को जोड़ रहे हैं। तो एक्स और एक्स जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा टू एक्स प्लस माइनस क्या हो गया कैंसिल हो गया, बराबर छः और एक। देखिए सॉरी यहाँ पे जो है दोनों संख्याओं का अंतर कितना है चार है, तो ये चार लिखिएगा, तो यहाँ क्या होगा ये चार हो जाएगा। हम यहाँ पे एक लिख दिए थे, गलत हम लिख दिए थे। यहाँ पे क्या कर रहा है कि दोनों संख्याओं का अंतर चार है, तो यहाँ पे चार लिखेंगे। अब दोनों को जोड़िए तो चार और छः कितना हो जाएगा दस, तो एक्स बराबर क्या होगा ये दस और दो इधर आकर के बटम हो गया, दो पचे दस, यानी एक्स का मान पाँच आया। अब यहाँ लिखिएगा कि एक्स का मान समीकरण समीकरण एक में भी रख दीजिएगा तो y का मान निकल जाएगा, दो में भी रखिएगा तो y का मान, यानी दोनों में y का मान सेम आएगा, किसी में आप x का मान रख सकते हैं। तो x का मान समीकरण एक में रखने पर समीकरण एक क्या है आपका, एक्स माइनस वाई बराबर चार। अब इसमें x का मान क्या रखेंगे, पाँच रखेंगे, माइनस वाई बराबर चार। अब ध्यान से देखिए, माइनस वाई को इधर रखेंगे और पाँच को भेज देंगे इधर, तो माइनस वाई बराबर ये कितना है चार, और पाँच इधर आएगा तो क्या चीज़ में हो जाएगा, माइनस में होगा। तो माइनस वाई बराबर माइनस पाँच में प्लस चार को, माइनस पाँच में चार को जोड़िएगा तो क्या बचेगा, माइनस वन बचेगा। दोनों साइड माइनस है तो माइनस माइनस कैंसिल हो गया, तो y का मान कितना आया, एक आया। तो x का मान भी निकल गया और y का मान निकल गया। तो x को हम क्या माने हैं, पहली संख्या माने हैं, तो यहाँ पर नीचे जगह नहीं है, यहाँ पे लिख रहे हैं, इसलिए पहली संख्या बराबर पाँच और दूसरी संख्या बराबर दूसरी संख्या बराबर y माने हैं और y का मान कितना है, एक। तो प्रश्न कर रहा था कि दो संख्या निकालिए, तो वो जो दो संख्या है वो पाँच है और एक है। एग्जाम में आप इसको बना दिए, अब आपको वहीं चेक कर लेना है कि हम जो आंसर लाए हैं ये सही है कि गलत है। तो देखिए प्रश्न में कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर कितना है जी, चार है। तो यहाँ ध्यान से देखिएगा, पहली संख्या कितना आप लाए हैं, पाँच लाए हैं, और दूसरी संख्या कितना लाए हैं, एक है। तो पाँच में एक को घटा के देखिए तो, तो पाँच में एक घटेगा तो कितना होगा, चार होगा। तो यहाँ देखिए एक्स माइनस वाई बराबर हम चार लिखे थे कि नहीं, पाँच में एक को घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, ये चार हो जाएगा, और इधर भी चार है, तो क्या है, बराबर है कि नहीं है। तो इसी को कहते हैं समीकरण। समीकरण का मतलब क्या होता है, दोनों साइड बराबर। एक्स का मान पाँच और वाई का मान एक रखेंगे तो पाँच में से एक जाएगा तो कितना बचेगा, चार है ना बचेगा। तो चार इधर भी है और चार इधर भी है, तो बराबर है। तो इक्वेशन यही होता है, इक्वेशन यही होता है। दूसरी इक्वेशन देखिए, एक्स प्लस वाई बराबर छः, यहाँ पाँच रखेंगे, यहाँ एक रखेंगे वाई की जगह पे, तो पाँच और एक कितना होता है, छः होता है, तो छः के बराबर है। तो ये भी इक्वेशन मेरा सही है। तो इक्वेशन का मतलब ही होता है कि दोनों साइड क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। और जो आंसर हम लाए हैं ये भी सही है, तो आप यहाँ चेक भी कर सकते हैं। दोनों संख्याओं का योगफल छः है, प्रश्न में कह रहा है तो पाँच और एक दोनों संख्या को जोड़ कर देखते हैं तो पाँच और एक कितना होगा, छः होगा। तो जो प्रश्न कर रहा है एकदम मैच कर रहा है, इसका मतलब जो हम आंसर लाए हैं बिल्कुल सही लाए हैं। पहली संख्या पाँच और दूसरी संख्या एक, इसको लिख लीजिए। पाँच नंबर प्रश्न के तीसरा प्रश्न देखिए, कहता है कि एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है एवं उनका योगफल सोलह है, संख्याएं निकाले। दो संख्या की बात कर रहा है और इसमें हिंट दे रहा है आपको कि एक जो संख्या है दूसरी संख्या की तीन गुनी है और फिर दोनों संख्या को जोड़िएगा तो उसका योगफल सोलह होगा, तो संख्या बताइए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे दो संख्या है तो दोनों संख्या को हम क्या कर लेंगे, मान लेंगे। यहाँ लिखते हैं कि मान लिया कि पहली संख्या बराबर एक्स। जब पता ना हो कि पहली संख्या कितनी है दूसरी संख्या कितनी है, तो उस स्थिति में हम क्या करते हैं कि मान लेते हैं। तो पहली संख्या को मान लिए एक्स, अब इसके जगह पर जो होगा वो आएगा, और दूसरी संख्या जो है, दूसरी संख्या बराबर वाई। ठीक है, अब यहाँ लिखिएगा प्रश्न से, प्रश्न से पहली कथन से, पहली कथन से, या यहाँ पे यहाँ लिख सकते हैं पहली शर्त से, यानी जो पहला कंडीशन वो क्या कहता है क्वेश्चन में से देखिए, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। यहाँ लिखिए पहली संख्या दूसरी संख्या की के गुनी है, ये तीन गुना है, ये तीन गुना है दूसरी संख्या से। और हमें क्या करना है, इसको इक्वेशन बनाना है, यानी समीकरण बनाना है। और समीकरण कहता है कि दोनों साइड बराबर होना चाहिए। तो जब ये तीन गुना है तो हम क्या करेंगे, इसको भी तीन से गुना कर देंगे, तो अब तो दोनों बराबर हो जाएगा। तो ये आपका पहला इक्वेशन हो गया। देखिए कहने का मतलब है कि जो पहली संख्या है दूसरी संख्या से तीन गुनी है, कहने का मतलब पहली संख्या तीस है तो दूसरी संख्या दस है। दूसरी संख्या से कितना गुना है, तीन गुना है। दस में तीन से गुना करिएगा तभी ना तीस होगा। या आप हो सकता है कि पहली संख्या, देखिए पहली संख्या छत्तीस हो और दूसरी संख्या बारह हो, तो दूसरी संख्या से के गुनी है, पहली संख्या तीन गुना है, तो बारह में तीन से गुना करिएगा तभी ना छत्तीस होगा। अब हमको क्या करना है कि दोनों को बराबर करना है, तो बराबर करने के लिए हम क्या करेंगे कि इसमें भी तीन से गुना कर देंगे। तो देखिए बारह तिया छत्तीस ये भी हो जाएगा, छत्तीस ये भी हो जाएगा। तो वही प्रश्न कहता है कि जो पहली संख्या है दूसरी संख्या से ये तीन गुना है, तो तीन गुना है तो हमको क्या करना है, इक्वेशन बनाना है, यानी समीकरण बनाना है। तो समीकरण बनाने के लिए इसको भी हमको तीन गुना करना होगा, तो इसीलिए इसको हम तीन से गुना करते हैं। ठीक है ना, तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि विद्यार्थी देखते हैं कि पहली संख्या बोला प्रश्न में कि पहली संख्या और दूसरी संख्या की तीन गुनी है, तो जो दूसरी संख्या इसी को तीन गुना डायरेक्ट लिख देता है, समझ आता है कि यही तीन गुना है, जबकि ये गलत है। ये तीन गुना रहता है और इसको बराबर करने के लिए इसमें हम तीन से गुना करते हैं। ठीक है, तो कंसेप्ट आप समझिए, उसके बाद सॉल्व करिए। ये पहली संख्या लिखे, यहाँ दूसरी संख्या लिखे, और प्रश्न में का प्रश्न में कह रहा है कि दूसरी संख्या के तीन गुनी है, तो बहुत से लड़का क्या करता है कि जो दूसरी संख्या उसको तीन से गुना कर देता है। तो जैसे आपको इच्छा हो वैसे ही बनाइए। अब देखिए, अब क्या करते हैं, इसको लेकर आते हैं इधर, तो x माइनस थ्री वाई बराबर इधर क्या बच गया, कुछ नहीं है, जीरो। इसको लिखिए इक्वेशन फर्स्ट। अब चलिए दूसरी कथन से दो इक्वेशन निकालेंगे तभी ना एक्स वाई का मान निकलेगा। एक्स वाई का मान निकालने के लिए दो इक्वेशन होना चाहिए, तो पहला इक्वेशन तो हम निकाल लिया, अब दूसरी इक्वेशन निकालते हैं। तो दूसरी कथन से दूसरी कथन देखिए क्या कहता है कि एवं उनका योगफल सोलह है। कहने का मतलब जो दो संख्या आप माने हैं उसका योगफल, योगफल का मतलब होता है जोड़ने पर, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना होना चाहिए, सोलह होना चाहिए। तो देखिए पहली संख्या और दूसरी संख्या, ये दोनों का योगफल कितना है, सोलह है। ठीक है, ये आपका इक्वेशन दो हो गया। तो संख्या बताइए, तो हम क्या करेंगे कि दोनों को हम हल कर लेते हैं, सॉल्व कर लेंगे। एक्स वाई का जो मान आएगा वो हम यहाँ लिख देंगे कि एक्स का मान जो आएगा वो पहली संख्या, वाई का मान आएगा वो दूसरी संख्या हो जाएगा। इसलिए समीकरण एक तथा समीकरण दो से, समीकरण एक है आपका एक्स माइनस थ्री वाई बराबर जीरो और समीकरण दो है एक्स प्लस वाई बराबर सोलह। अब देखिए एक्स का मान इसमें निकालिए या वाई का मान निकालिए, किसी एक को आपको काटना होगा। तो देख रहे हैं कि एक्स और एक्स दोनों क्या है, बराबर है, तो इसी को हम हटा देते हैं, यहाँ से विलुप्त कर देते हैं। तो ये भी प्लस में है, ये भी प्लस में है। अगर यहाँ पर जोड़ने पर काम करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स और एक्स टू एक्स हो जाएगा। अगर दोनों समीकरण को हम जोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा, एक्स और एक्स टू एक्स हो जाएगा, जुट जाएगा, यानी कि कैंसिल नहीं होगा। तो कैंसिल करने के लिए हम यहाँ लिखते हैं घटाने पर। तो घटाने पर क्या हुआ कि साइन जो है सबका चेंज हो जाएगा, तो प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, प्लस है तो माइनस में हो जाएगा, प्लस है तो माइनस में हो जाएगा। अब देखिए प्लस में और माइनस में क्या हो गया आपका, कैंसिल हो गया। अभी दोनों को जोड़िए, माइनस में थ्री वाई और माइनस में वाई, यानी इसके आगे एक है तो तीन और एक चार वाई, माइनस में है तो माइनस, देखिए बराबर है। माइनस सोलह में जीरो जोड़िएगा तो क्या होगा, माइनस सोलह होगा। तो वाई बराबर क्या होगा, माइनस सोलह और माइनस चार इधर गुना में है तो इधर आया तो क्या हो गया, बटा में हो गया, माइनस से माइनस कट गया और चार चक सोलह, यानी y का मान कितना आया, चार आया। अब y का मान समीकरण एक में रखिए या दो में रखिए, आप y का मान समीकरण दो में रखने पर, तो समीकरण दो क्या है, x plus Y बराबर सोलह। अब इसमें क्या करेंगे कि y का मान जो है चार आया है तो यहाँ पर रखेंगे, तो x plus Y, y की जगह पर लिखेंगे चार बराबर सोलह। X बराबर क्या हो जाएगा, तो ये सोलह है और चार प्लस में इधर आया तो माइनस में चार हो गया, x बराबर बारह। तो देखिए y का मान चार आया और x का मान कितना आया, बारह आया। तो कह रहा है संख्या ज्ञात करिए, तो पहली संख्या को x माने यानी कि पहली संख्या बारह है और दूसरी संख्या को y माने हैं और दूसरी संख्या कितना है, चार है। तो इसके नीचे जगह नहीं है, यहाँ पे लिख देते हैं अतः, यहाँ लिखिएगा कि अतः पहली संख्या बराबर बारह और दूसरी संख्या बराबर चार, यानी कि पहली संख्या बारह दूसरी संख्या चार, यही आपका आंसर है। अब एग्जाम में इस प्रश्न को आप बना लिए, आपको कैसे पता चलेगा कि जो हम जो आंसर लाए हैं ये सही है कि गलत है। तो देखिए बारह और चार लाए हैं तो यहाँ मैच कर लीजिएगा। कहता है कि एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, तो यहाँ देखिए ध्यान से, एक संख्या तो एक संख्या कितना है बारह है और दूसरी संख्या कितना है चार है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। तो देखिए तो चार का क्या गुना है बारह, तीन गुना है कि नहीं, तो हाँ चार में तीन से गुना करेगा तभी ना बारह होगा, यानी कि पहली दूसरी संख्या का क्या गुना है पहली संख्या तीन गुना है, तो सही है इसका मतलब। अगर यहाँ पे आप तेरह ला देते तो तेरह और चार, तो दूसरी संख्या का तीन गुना है नहीं है, गलत हो जाता आपको। तो यहाँ जैसे आप तेरह लाते इसका मतलब समझ आइए कि आपका प्रश्न जो बनाए हैं वो गलत बनाए हैं, और ये आपका बिल्कुल सही है। देखिए पहली संख्या दूसरी संख्या का क्या गुना है तीन गुना है, चार में तीन से गुना करेगा तो बारह होगा। और देखिए उनका योगफल कितना है सोलह है, यानी जो दूसरा समीकरण आपका है एक्स प्लस वाई बराबर सोलह है, तो एक्स की जगह पर रखिए बारह और वाई की जगह पर रखिए चार, तो बारह में चार को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा सोलह हो जाएगा। यानी जो आप आंसर लाए हैं बिल्कुल सही लाए हैं, दोनों संख्या का योगफल सोलह हो रहा है ना, ठीक है। तो इसी तरह से आप वहाँ जांच भी कर सकते हैं प्रश्न को कि हम सही बनाए हैं कि गलत बनाए हैं। इसको लिख लीजिए।